कि नमश्कार आप देख रहें केके आ नियूस में हूँ आपके साथ कंच्छा सिंगराज पता ये शुरुवात करते हैं जवर्पुर में पचास किलो मीटर दूर दिनारी खमरिया सित पहाडों में सेमभू उत्पन माशारदा की महीमा दूर दरा जिलाको तक फैली हुई है जोहाना वरात्र परव के दोरान माता के धाम में भक्तो का ताता लगा रहता है मानिता है कि मातरानी के दुर्शन मातर में ही लोगों के सारे कस्ट कर हड़ जाते हैं वही बताया जा रहा है कि 1980 की गाउं के पुजारी रमू पटेल ने इस पर आया कि दिनारी खमरिया में सित पहाड पर माशारदा की प्रतिमा सेमभू उत्पन हुई है जिन जगा मातर उत्पन हुई है उस जगा स्थापना कर मातर का मंदिर बनबाव जिसके बाद धिरे धिरे जिन भक्तों की मनो कामनाय पुण हुई उन्होंने सहयो करते हुए मंदिर का जनो धार करवाया जहां वर्षों से मंदिर में आ रहे हैं भक्त गोविंद सोनी ने बताया कि इस धाम में उन्होंने चमतकार होते हुए दिखा है जहां माता शार्दा किश्रण में भी जो अपनी समस्या लेकर आता है उनकी कभी सभी समस्या का समधान धाम में होता है नवरातरी पर्व में शार्दा धाम में विशेश आवजन नोग दिनों तक चलते हैं जहाई सायतार में दूर्दो से भगत अपनी अर्जी लगाने पहाडों में बिराज़ि माता के दरवार में पहुचते हैं। वेरे मंगलवार और शनिवार को मदिर में प्रागर्ण में चोकी लगाई जाते हैं। जवलपुर से वाजित खानी की रपोड़ इसकी अद्बुज मतलब महिमा है इस महिमे को तो मतलब कोई देख नहीं सका और नहीं देख पाएगा लेकिन इहां जो भी है आदमी दिल से स्रद्दा से मतलब तीन पेसी कर ले उसकी मनों कामना पूर्ण होती है कहा है यह منदर और कबसे है यहां पर कितना पुराणा वी दिनारी ख। अमरिया में इस मनदर है हमारे गोविन सोनी जी आमनपूर नःवस्ति में रहते हैं जनम बुमी उनकी यहीं की है वो उनोंनरे को यह रास्ता दिखाया तं में आंगे बढ़ा लगभ जी क्या महिवा है से मंदिर की कौन सा मंदिर है यहाँ की महिमा यह है कि मेरे को पहले मालूम नहीं था जब यहां पे मतलव हम लोग इस खूल में पढ़ते है कि आसी जानकारीन मली कि देनारी हमर घ्राव मंद्र में जंगल में वहाँ पर माता जी ब्राजमान हो रही है जैसी हमको जानकारी मिली तो हम लोग इश्पूर से सब बच्ची लोग सब कोई आई यहां आई तो यहां पर जो पहले से जिसकी लगन लगी रहे पंड़ा जी रम्मो पटैल हैं जिनारी खमरी अगे उनकी यहां पर हमेशा आना जाना यहां पर उनका मन भाव लगा रहा है यहां पर जब हमको जानकारी मिली तो यहां पर पंड़ा जी मतलब अपनी बैठी थी फिर इसके बाद मैं बूले कहन कि अब भी दस बच के दिन में दस बच के चोンतिस मिलट में दरसन माता जी के हुज आएंगे लो माता जी ना दरसन देई न दीखिक तो पंड़ा जी ने जो रम्मा कड़ा अपनी जीप काटके और उनने चला दिया बल्तान कर दिया दरसन इसके बाद मैं माता जी कि जब दर्शन हुए तो लिए गाउं बस भी पूरी मतलब हजारों गाउं की जनतफ सब तूट गई मतलब यहां पर अच्छी पूजा मामता चड़ोत्री सब कुछ होने लगी लिए होते होते एक बाहरी बाबाय आया जैसा भी मतलब है वो यहां पर कर दिया हो संद को जो प छोड़ने के बाद मैं कुछ गाउं बस्ती की लगन लगाई रहे पुरान और भी होती रहे मतलब जितने भी भाव ना मतलब लग गई चलते चलते जमान के चलो कि कम से कम 40 साल हो गया इस्थान कर चालिस साल के बाद मैं आज जो बरत मान में जितना इस्थान है यह आपके स अगर मानोगे तो एक पेशी चार पेशी में तुमको बिलकुल पूरा प्राप्त मिल जाता है इस्थान का यहां का मैं राम प्राथा कुस्वाह दिनारी खमरिया जी यह कौन सा धाम है और यह कहां पर है और नौ दिन जो अभी नवरातर पर चल रहे हैं तो किस प्रकार के यहां आयोजन होते हैं यह सलहाई धाम है दिनारी खमरिया और माता जी यहां निकली रही सपना दिये रही पंडा को तो फिर गाववफ्ति के लोग जोड़े और आके उन्होंने माता की आरजी विन्नित करा और माता को निकाले और माता निकली और पूजा भक्ती आदमी आके करते हैं और मनोकामना पूर्ण भी होती है और होती रही है और होती जा रही है यह प्रतीमा जोल है भूमी से यह कि 1980 की बात है और माता ने सपना दिया था सनस्सी में जब से माता यहां ब्राजमान है और चर्रहा है इस्तान और आदमी आते हैं लोग वागाते हैं दूरे-दूरे से बहुत आते हैं और आर्थी बंदन करते हैं जो भी मनोकामना होती है उनकी पूर्ण होती है जी पंड़ है वो भी आते हैं यहां जानबर आते हैं और जो चीतरा होते हैं खरगोस होते हैं और हिरन होती है और भी जो लड़ाया होते हैं सुंगर होते हैं तो यह सब आते हैं यहां और आप आकर देखना है आपको तो आप सुबह आईए या फिर दुफर के मालो जैसे एक बचता है जब यहां कोई नहीं रहता जब आते हैं तो आपको मिलेंगे और जब बारे सोती है घाफ जमाती है जब और अधिक मिलते हैं अब इस समय पर थोड़ा सा रूखा पना है और घाम में रहता है तो इस समय पर उत्ता नहीं आ पाते परंटो यहादी आप देखना चाहते हो तो आप जब यहां कोई नहों तो आप आके और देख सकते हैं नाम मेरा नाम रामसरन पुजारी है रामसरन ज्हारिया दिनारी खमरिया का मैं रहने वाला हूं